सो हे आप सभी को नमस्कार, दिस इज़ नोटबुक बड़ी एक नए वीडियो के साथ अपन फिर से हाजिर हैं। तो यार कल JCEC ने काउंसलिंग का जो आगे का शेड्यूल है, कब से Choice Filling होगा, कब से जो राउंड्स है, राउंड वन राउंड टू के रिजल्ट्स कब आएंगे, ये सब का जो शेड्यूल है ये कल ही JCEC ने अपने वेबसाइट पे डाल दिया था। बट कल आ, मैं बिजी था पूरा दिन तो वीडियो नहीं बना पाया, इसीलिए आज बना रहा हूँ। तो अगर आपने पीडीएफ देख लिया एंड शेड्यूल देख लिया एंड समझ लिया है उस पीडीएफ को तो वेल एंड गुड। अगर प्रॉब्लम है पीडीएफ समझने में, क्योंकि शुद्ध हिंदी में लिखा गया है सब कुछ, तो अगर प्रॉब्लम है वीडियो को एंड तक देखना, हम इसे डिकोड करेंगे इनटू नॉर्मल हिंदी। एंड एक और बात, अगर BIT Sindri या फिर किसी भी कॉलेज में एडमिशन ले रहे हो जो कि JUT के अंडर है, यानी कि झारखंड के जो कॉलेजेस है, JCEC से जो कॉलेजेस आपको मिलेंगे, तो इन सभी कॉलेजेस में जो नोटिस आते हैं, एग्जाम के नोटिस या फिर कुछ भी नोटिस हो कॉलेजेस में, वो सभी हिंदी में आते हैं। तो इस चीज़ का आदत डाल लो हिंदी का। एंड uh, एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि चैनल को कम्युनिटी टैब मिल चुका है। अगर किसी को नहीं पता है कि टैब क्या होता है, आपको ऊपर दिख रहा होगा एक टैब ऐड हुआ होगा, जो ऊपर टैब्स रहते हैं प्लेलिस्ट, वीडियोस, ऐसे जो टैब्स रहते हैं उसके बगल में एक और टैब ऐड हुआ होगा एज कम्युनिटी, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं कि वहाँ क्या है। तो अब चैनल पे फ़ोटोज़ के थ्रू भी मैं आपको बहुत कुछ अपडेट दे पाऊँगा। सो उसके लिए आप सभी को थैंक यू, क्योंकि ये चीज़ वन के होने के बाद मिलता है। सो थैंक यू सभी को। तो चलो हम जल्दी से इस पीडीएफ को, इस काउंसलिंग के शेड्यूल के नोटिस को जल्दी से डिकोड करते हैं इनटू नॉर्मल हिंदी एंड देखते हैं कि आगे कब से क्या हमारा जो Choice Filling का प्रोसेस है वो शुरू हो रहा है। तो यार आपको अपने स्क्रीन पे JCECE Counselling का जो आगे का शेड्यूल है वो दिख रहा है। तो Seat Allotment के लिए जो online registration and Choice Filling का प्रोसेस है वो ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से शुरू हो रहा है एंड इसका जो डेडलाइन है वो है थर्टी अक्टूबर के शाम सात बजे तक, यानी कि आपको इस बीच ऑनलाइन रजिस्टर करके चॉइसेस फिल कर लेने हैं अपने प्रायोरिटी के हिसाब से। अब यार ये जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है ये थोड़ा अलग है जो आपने पहले करा था। ये वाला जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है ये सिर्फ वही स्टूडेंट्स कर सकते हैं जिनका नाम फाइनल मेरिट लिस्ट में है। तो आपको सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्टर करना है एंड देन चॉइसेस फिल कर लेने हैं आपको अपने चॉइस, अपने प्रायोरिटी के हिसाब से। अब यार अट्ठाईस अक्टूबर को एक मॉक राउंड कंडक्ट किया जाएगा, mock round of seat allotment, जिससे स्टूडेंट्स को आइडिया लगे कि यार ये काउंसलिंग में एक्चुअली होता क्या है। एंड ये जो मॉक राउंड के रिजल्ट्स है वो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर तक के चॉइसेस के बेसिस पे डिक्लेयर किया जाएंगे। अब जो फर्स्ट राउंड का रिजल्ट है, first round of seat allotment, उसका रिजल्ट थर्ड नवंबर को रिलीज़ हो रहा है, यानी कि थर्ड नवंबर को आपको राउंड वन का रिजल्ट मिल जाएगा। उसके बाद थर्ड से लेके सेवेंथ नवंबर के बीच में आपका जो एडमिशन का प्रोसेस है वो चलेगा, जिसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, आपको एडमिशन का जो बाकी के प्रोसेस है वो करने हैं एंड आपको प्रोविजनल Seat Allotment लेटर को डाउनलोड कर लेना है JCEC के वेबसाइट से। तो थर्ड नवंबर से लेके सेवेंथ नवंबर तक आपका जो एडमिशन का प्रोसेस है कॉलेज में, जो भी आपको सीट अलॉट हुआ है कि जिस भी कॉलेज में आपको सीट अलॉट होगा वहाँ पे आपको एडमिशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लेना है। अब ये चीज़ फिजिकली वहाँ जाके होगा या फिर ऑनलाइन होगा, इस पर JCEC ने अभी तक कोई अपडेट नहीं किया है हमें। तो अगर कोई आता है notification regarding this, I will update you guys through my video.
तो ये हो गया हमारा राउंड वन का पूरा शेड्यूल। अब बढ़ते हैं टू राउंड टू। तो राउंड टू का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर होगा ट्वेल्थ नवंबर को एंड ट्वेल्थ नवंबर से लेके सेवनटीन नवंबर के बीच में जो बाकी का जो एडमिशन का प्रोसेस है वो चलेगा, जिसमें आपको again provisional seat allotment letter download करना होगा for round two and then बाकी का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है वो चलेगा। सो यार मार्क द डेट्स, ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर से लेके सेवनटीन नवंबर तक आपका जो पूरा Choice Filling, online counselling, Seat Allotment का जो प्रोसेस है वो चलेगा। तो यार अब आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। तो आपको जो थर्ड पॉइंट दिख रहा है इसमें यह कहा गया है कि आपको JCEC के वेबसाइट पे online counselling for admission in engineering 2020 के नाम से आपको एक लिंक मिलेगा। इस लिंक पे क्लिक करके आपको ऑनलाइन रजिस्टर करना है एंड then choices fill करना है फॉर Seat Allotment. अब आते हैं चौथे पॉइंट पे। अब ये जो पॉइंट है यार ये एकदम शुद्ध हिंदी में लिखा गया है, so let me translate this for you. अब इस पॉइंट में ये कहा गया है कि स्टूडेंट्स को अपने चॉइसेस खुद की प्रायोरिटी के हिसाब से भरना है। You need to maintain the priority order and choices भरने का कोई लिमिटेशन नहीं है कि आपको सिर्फ पाँच या दस चॉइसेस भरने हैं। आपके पास जितने भी चॉइसेस अवेलेबल है वो सारे आप भर सकते हो। सो इसमें आपका कोई लिमिटेशन नहीं है। अब नेक्स्ट ये कहा गया है कि जो सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग है उसमें सिर्फ आपका जो ब्रांच, आपका जो चॉइस है वो सिर्फ अपग्रेड होता है। इसका मतलब ये है कि अ, अगर किसी स्टूडेंट को राउंड वन में ही उसका चॉइस वन लॉक हो जाता है, यानी कि किसी स्टूडेंट ने अगर भरा है राउंड, उस किसी ने अगर भरा है choice one as BIT Sindri mechanical and उसे राउंड वन में ही BIT Sindri में मैकेनिकल मिल जाता है, यानी, यानी कि उसका जो पहला चॉइस है वो उसे राउंड वन में ही मिल जाता है, तो ही और she is not eligible to take part in the next round. So इसीलिए आपको कहा जा रहा है कि आपको एक, अ, प्रायोरिटी ऑर्डर मेंटेन करना है अपने हिसाब से। अ, जैसे फॉर एग्जांपल आप समझना इस, इसमें क्या हो सकता है प्रॉब्लम। अगर आपने चॉइस वन में भरा है BIT Sindri mechanical and then आपने नीचे ऐसा कोई ब्रांच भर दिया for example BIT Sindri CSE and आपका जो रैंक है वो बहुत अच्छा है, आपको CSE आराम से मिल जाएगा। बट सिंस आपने CSE को नीचे भरा है, आपका जो, अ, मैकेनिकल वाला चॉइस है वो भी आपके रैंक के रेंज में आ रहा है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आपको CSE मिल रहा है तो आपको मैकेनिकल भी मिलेगा, कोई भी कॉलेज हो। सो इस केस में क्या होगा कि आपको मैकेनिकल मिलेगा सबसे पहले, क्योंकि वो आपको पहला चॉइस है एंड आपका रैंक बहुत ही अच्छा है, CSE लायक है। बट फिर भी आपको CSE नहीं मिलेगा क्योंकि आपने CSE को मैकेनिकल के नीचे रखा है। सो इसीलिए आपको बार-बार कहा जा रहा है कि you need to maintain the priority order. आप अपने प्रायोरिटी के हिसाब से आपको कौन सा क्या ब्रांच चाहिए, किस कॉलेज में क्या ब्रांच चाहिए, उसके हिसाब से आप भरो एंड देन आपको अपना रैंक भी कंसिडर करना। अब ऐसा नहीं कि आपका रैंक बहुत ज़्यादा है एंड देन आप, अ, कोई अच्छा ब्रांच के ऊपर भर रहे हो। सो इसीलिए आप, अ, इन सभी चीज़ों को कंसिडर करके आराम से अपना Choice Filling करो अपने प्रायोरिटी के हिसाब से। अब यार आते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। तो इस पॉइंट में ये लिखा गया है कि आपको रजिस्टर करने के लिए अगेन एक फ़ी पे करना है जो कि general E W S and O B C के लिए है rupees four hundred and S C S T and female candidates के लिए है रुपीज़ टू फिफ्टी। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन फ़ी है, इससे आप कंफ्यूज ना करें विद द रजिस्ट्रेशन फ़ी जो कि आपने पहले पे करा था, ये आपको फिर से पे करना है। तो यार अब आते हैं लास्ट पॉइंट पे इस पी डी एफ का। इसमें ये मैंशन है कि, अ, जब भी आपको कोई सीट मिलता है, चाहे वो राउंड वन में मिले या फिर राउंड टू में मिले, आपको वो सीट एक्सेप्ट करने के लिए एक अमाउंट पे करना पड़ता है रुपीज़ वन थाउजेंड, जिसे हम सीट एक्सेप्टेंस फ़ी के नाम से जानते हैं। तो अगर आपको वो सीट एक्सेप्ट करना है, यानी कि अगर आपको एडमिशन लेना है उस पर्टिकुलर कॉलेज के उस ब्रांच में, तो आपको वो सीट एक्सेप्ट करना है, एक्सेप्ट करके रुपीज़ वन थाउजेंड पे करना है। उसके बाद आपको जो अपना प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर है, Seat Allotment लेटर है, उसे डाउनलोड कर लेना है, जिसे आपको कॉलेज में शो करना पड़ेगा। अब जब आप ये प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे, आपको दो ऑप्शन दिया जाएगा। या तो आप वो सीट एक्सेप्ट करो एंड देन आप नेक्स्ट राउंड में भी पार्टिसिपेट करो, जो कि ऑप्शन ए है, एंड ऑप्शन बी आपको मिलेगा accept but not participate in the next round, यानी कि आपको पूछा जाएगा कि आपको नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट करना है कि नहीं, तो अकॉर्डिंगली आपको टिक करना है एंड किसी एक चॉइस में टिक करना एकदम मैंडेटरी है। तो इसे आप ध्यान रखें कि आपको किसी एक चॉइस में टिक करना है। एंड uh, अगर आप सीट uh, एक्सेप्ट करके पेमेंट करके एडमिशन नहीं लेते हो तो आपको पैसा रिफंड नहीं किया जाएगा, ये रिफंडेबल नहीं है। एंड अगर आप एडमिशन लेते हो तो ये पैसा आपके कॉलेज फीस के साथ ऐड कर दिया जाएगा, वही लिखा हुआ है इस पैराग्राफ में। एंड अगर बाय चांस किसी को फर्स्ट राउंड में कुछ नहीं मिलता है तो आप लोग चुपचाप वेट करें राउंड टू के लिए। सो आई होप कि आपको समझ में आ गया कि ये पीडीएफ में क्या लिखा गया है एंड शेड्यूल क्या है आगे का, कब से शुरू हो रहा है। आज से आपका काउंसलिंग का जो Choice Filling का प्रोसेस है वो शुरू हो रहा है। ऑनलाइन रजिस्टर करके चॉइस फिल करना स्टार्ट कर दो, थर्टीएथ तक डेडलाइन है। एंड देन उसके बाद वेट करो फॉर द राउंड्स, जैसे जैसे राउंड्स होंगे एंड uh, जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर होगा, देन आपका एडमिशन का प्रोसेस होगा एंड देन उसके बाद क्लासेस स्टार्ट होंगे। सो आई होप कि this video will help you. And अगर कोई है आपके जान पहचान में जो कि यार मस्त मगन जी रहा है, उसे पता नहीं कब से क्या हो रहा है, उसके साथ वीडियो शेयर करो, जागरूक करो यार कि काउंसलिंग शुरू हो चुका है, काउंसलिंग का जो Choice Filling का प्रोसेस है उसका भी शेड्यूल आ चुका है। सो, अपने फ्रेंड्स, भाई बहन जो भी है जो कि केयरलेस है उनको अपडेट करो, वीडियो शेयर करो। बस यार, बाकी वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर comment हिसाब से कर दो अपने हिसाब से। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay motivated and मचाते रहो। बाय।